यह कहानी है मेरे जीवन के उस दिन की जब मैं एक भयानक अपराध का शिकार बनी। यह घटना मेरी जिंदगी में हमेशा के लिए एक काला धब्बा बनकर रह गई। मैं तुम्हें अपनी इस कहानी में उस दर्दनाक दिन के बारे में बताने जा रही हूँ जो मैं कभी भूल नहीं सकती। उस दिन की शुरुआत आम दिनों जैसी ही थी। मैंने सुबह उठकर अपने रोजमर्रा के काम किए। मुझे अपने एक पुराने दोस्त से मिलने के लिए जाना था जो शहर के दूसरे कोने में रहता था। मैंने सोचा कि वहाँ जाने का सबसे अच्छा तरीका मेट्रो होगा क्योंकि यह सस्ता और सुरक्षित है। मैंने जल्दी से तैयार होकर अपने घर से निकलने का फैसला किया। मैं मेट्रो स्टेशन पहुंची और टिकट लेकर प्लेटफॉर्म पर खड़ी हो गई। ट्रेन थोड़ी देर में आई और मैं उसमें चढ़ गई। ट्रेन में काफी भीड़ थी लेकिन मुझे एक सीट मिल गई। मैंने अपनी यात्रा का आनंद लेने के लिए अपनी पसंदीदा किताब निकाली और पढ़ने लगी। करीब आधे घंटे की यात्रा के बाद मुझे लगा कि यह सामान्य तकनीकी समस्या है, लेकिन जब ट्रेन लंबे समय तक नहीं चली तो लोगों में हलचल मचने लगी। तभी कुछ अजीब सा हुआ। ट्रेन के अंदर कुछ लोग घुस आए जो हथियारों से लैस थे। उन्होंने चिल्लाकर कहा कि यह एक डकैती है और सब लोग अपनी अपनी चीजें निकालकर उनके हवाले कर दें। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था और मैं बहुत डर गई थी। मैंने सोचा कि अब क्या होगा। डकैतों ने एक एक करके सब लोगों के पर्स, मोबाइल और गहने छीनने शुरू कर दिए। मेरी बारी भी आई। मैंने अपनी सारी चीजें निकालकर उनके हवाले कर दी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरी जिंदगी का अंत आ गया है। लेकिन असली डरावनी बात तब हुई जब उन्होंने एक महिला को खींचकर उसके गहने छीनने की कोशिश की और वह चीखने लगी। चीख सुनते ही मुझे और ज्यादा डर लगने लगा। तभी एक डकैत ने उसकी चीख बंद करने के लिए उसे थप्पड़ मारा। यह देख मैं कांपने लगी। डकैतों ने अपने काम को जल्दी जल्दी खत्म किया और ट्रेन से उतरकर भाग गए। कुछ समय बाद ट्रेन ने फिर से चलना शुरू किया। सभी यात्री सकते में थे। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हुआ। मैं खुद को संभालने की कोशिश कर रही थी लेकिन मेरी आंखों में आंसू थे और दिल में डर। जब ट्रेन अगले स्टेशन पर पहुंची तो मैंने तुरंत पुलिस को सूचना दी। पुलिस आई और सभी यात्रियों के बयान लेने लगी। मैंने भी अपनी कहानी बताई। पुलिस ने आश्वासन दिया कि वे डकैतों को पकड़ने की पूरी कोशिश करेंगे। उस घटना के बाद मुझे काफी समय तक डर लगता रहा। मेट्रो में सफर करना मेरे लिए मुश्किल हो गया, लेकिन धीरे धीरे मैंने खुद को संभाला और जिंदगी को फिर से सामान्य करने की कोशिश की। उस दिन ने मुझे सिखाया कि जिंदगी कितनी अप्रत्याशित हो सकती है और हमें हर परिस्थिति का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। यह थी मेरी जिंदगी का सबसे खतरनाक दिन जो मैं कभी नहीं भूल सकती। मुझे उम्मीद है कि आप भी मेरी इस कहानी से कुछ सीखेंगे और सतर्क रहेंगे।